Hello friends, welcome to Republica System YouTube channel. साथ ही Republica App पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका होस्ट, मैं आपका टीचर, आपका गाइड आनंद श्रीधरम। आज हम लोग बीपीएससी के एग्ज़ाम से संबंधित क्वेश्चंस को देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस आंसर की प्रैक्टिस करेंगे और ये बीपीएससी के अलावा अन्य किसी भी एग्ज़ाम्स के लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण है। इसमें इस बात का ख्याल रखा गया है कि चीज़ें थोड़ी सी पिक्टोग्राफिकल चीज़ें हों, पिक्चराइजेशन की उसकी कोशिश की गई है और उसमें यथासंभव फोटो वगैरह के माध्यम से चीज़ ताकि आप तक पहुँचे आसानी से और दिमाग में इम्प्रिंट हो जाए। कोई भी चीज़ें जब विजुअल होती है, देखी हुई चीज़ें ज़्यादा लंबे समय तक याद रहती हैं। किसी भी व्यक्ति का नाम आप भूल सकते हैं, लेकिन शक्ल, सूरत, इमेज, उसकी कद काठी, गोराई, रंग आदि को देख करके आप लंबे समय के बाद भी पहचान जाते हैं, भले नाम आप भूल गए भूल जाएं। तो सेम चीज़ होती है कि हमारे दिमाग में जो देखी हुई चीज़ें हैं वह लॉन्ग लास्टिंग होता है। तो पर्पस वही है कि किसी भी टॉपिक्स को हम पढ़ते हैं तो पढ़ना केवल महत्वपूर्ण नहीं है, पढ़ने के साथ साथ ये इम्पोर्टेंट है कि वहाँ से क्वेश्चंस क्या बनता है और वह आपको याद रहना जरूरी है। ठीक है, तो आइए कुछ हम लोग क्वेश्चंस को देखते हैं। आ, वैसे जो लोग बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए एक अच्छी बात यह है कि देखिए सारा चीज़ आप, आपको एक हर एक का फोटो इमेज जो भी है आपको अवेलेबल इसमें कराया जाएगा। जो अड़सठवीं बीपीएससी की तैयारी में लगे हुए हैं तो फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो गया है, स्टार्ट हो रहा है, जिसमें पीटी मेंस इंटरव्यू सारी चीज़ों की तैयारी होगी आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन तो है ही, ऑफलाइन पटना वालों के लिए है। लाइव क्लासेस भी होगा इस जो फाउंडेशन कोर्स है ऑनलाइन में, रिकॉर्डेड क्लास साथ ही लाइव क्लास और स्टडी मटेरियल हार्ड कॉपी के फॉर्मेट में आपका मिल जाएगा। तो यह जून लास्ट से 30 जून से स्टार्ट हो रहा है और कोई जानकारी डिटेल में लेनी होगी तो seven six seven eight five nine nine zero nine three three पर आप कांटेक्ट करेंगे। ठीक है, आइए हम लोग आ, इसकी चर्चा करते हैं, एक एक करके क्वेश्चंस को लेते हैं। क्वेश्चन जैसे जैन धर्म से क्वेश्चंस जो आ रहा है, एक दो क्वेश्चंस रहता है जैन जैन धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन पीटी के एग्जाम में। तो जैसे जैन धर्म के संस्थापक कौन है, ठीक है, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जैन धर्म में 24 तीर्थंकर टोटल हुए थे तीर्थंकर का क्या मतलब होता है? तीर्थंकर मतलब जैसे हम लोग तीर्थाटन करते हैं, भ्रमण करते हैं, कहीं जाते हैं, तो तीर्थंकर का मतलब जैन धर्म के आ, अच्छा इसमें तीर्थंकर वर्ड नहीं है, लेकिन हो सकता है कि तीर्थंकर वर्ड रहे। तो संस्थापक कौन थे या तीर्थंकर कौन थे? तो तीर्थंकर का मतलब तीर्थ कराने वाला, ठीक है। तीर्थ का मतलब यहाँ पर है कि एक लास्ट डेस्टिनेशन जो हमारे हिंदू समाज में है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। मोक्ष हमारी एक अंतिम एक परिणति, एक मन, अंतिम डेस्टिनेशन होता है कि मोक्ष। तो मोक्ष तक को कराने वाला, उसकी भ्रमण कराने वाला, तो कुछ यही संदर्भ तीर्थंकर के संदर्भ में होता है। तो इसमें से बताइए कि जैन धर्म के संस्थापक कौन थे, कुछ अंदाजा आप लोग लगा रहे हैं। आर्य सुधर्मा थे या महावीर स्वामी थे। महावीर स्वामी तो नहीं थे, पहले नहीं थे, हालांकि अंतिम थे। महावीर स्वामी क्या थे? अंतिम थे और सबसे महत्वपूर्ण भी हुए, ट्वेंटी फोर्थ हुए हैं। ट्वेंटी फोर्थ इनका जो पोजीशन है चौबीस तीर्थंकर में चौबीसवें थे। और ये जो पार्श्वनाथ हैं ये ट्वेंटी थर्ड, ठीक है, ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर थे। और ऋषभ देव क्या है, यही हैं, यही पहले हैं जो कि जैन धर्म के संस्थापक माने जा सकते हैं, प्रवर्तक माने जा सकते हैं। ऋषभ देव, इनको ऋषभ देव नाम याद रहेगा, बहुत ही आसान नाम है, ठीक है। ऋषभ देव को हम क्या कहते हैं, आदिनाथ भी बोलते हैं। तो जैसे हम अल्फाबेट की शुरुआत आदिनाथ, हम अवाई लिखना शुरू करते हैं, तो अ आई से शुरू करते हैं, तो आप वैसे ही याद रखिए कि जैन धर्म की जो पहले तीर्थंकर थे वह अ आ आदिनाथ, और अ से आदि भी, और उस अवाई में ही री भी आता है, आता है। तो ऐसे आप याद रखें, कोरिलेट करेंगे, आदिनाथ और ऋषभ देव एक ही हैं, इन्हीं का नाम है। और इनका जो सिंबल था, ठीक है, इनका सिंबल क्या था, बुल था। देखिए भगवान ऋषभ देव, इनका सिंबल जो है क्या है, बुल है, बुल है। अयोध्या में जन्म हुआ था, कहाँ हुआ था, अयोध्या, बहुत ही पॉपुलर जगह है अयोध्या, तो अयोध्या में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। एक शासक वर्ग से थे और इनके सौ पुत्र और दो पुत्रियां थी। भरत चक्रवर्ती, बाहुबली आदि इनके कुछ प्रमुख पुत्र थे। तो सुंदरी इनकी पुत्रियां थी।
दो पत्नियां थी, ठीक है। ज़्यादा इतिहास में हम लोग को जाने की आवश्यकता नहीं है ऋषभदेव जी के बारे में, ठीक है। तो भगवान ऋषभदेव आदिनाथ, देखिए फोटो दिमाग में बैठा लीजिए आप लोग। तो यही जैन धर्म के क्या थे, संस्थापक थे, ठीक है। अब आगे चलें, क्लियर हो गया, इसको अब मैं हटा देता हूं, डिलीट करता हूं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लें हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये फाउंडेशन कोर्स की चर्चा हो चुकी है, पीटी मेंस इंटरव्यू सारी चीज़ें आपको घर बैठे बैठे मिलेगा, ठीक है। चाहे रिमोट एरिया में हो या मेट्रो सिटीज में हो, कहीं भी हो, बहुत ही नॉमिनल फी में आपको पीटी मेंस इंटरव्यू तीनों चीज़ों की तैयारी, साथ ही ऑफ ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन भी अवेलेबल है। जब भी आपको ये हो टाइम मिले तो आप पटना में आ सकते हैं, मिल सकते हैं, अपनी क्वेरीज को रख सकते हैं। मेंस के टाइम में क्वेश्चन सर दिखाना हो, इंटरव्यू के टाइम में तो डायरेक्ट मॉक ही होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई थी? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आई थिंक इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। राजगीर में हुई थी या सांची में हुआ था या पावापुरी में हुआ था, समस्तीपुर में हुआ था, तो समस्तीपुर में तो नहीं हुआ था। देखिए थोड़ा सा फोटो भी हम लोग देखते हैं, ये देखिए फोटो, जो लोग राज नालंदा राजगीर वगैरह गए होंगे तो उनको अब याद आ जाएगा। देखिए यही फोटो है, इसीलिए कहाँ का फोटो है आपको पता है लगभग। तो महावीर जी की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इनकी मृत्यु राजगीर में हुई थी, यानी आपको डाउट राजगीर और पावापुरी में हो सकता है, समस्तीपुर तो नहीं है, कोई डाउट नहीं है इसमें। सांची भी नहीं है, क्योंकि सांची किस लिए फेमस है? सांची अपने स्तूप के लिए फेमस है जो कि अशोक के द्वारा बनवाया गया था। ये मध्य प्रदेश में, इसकी चर्चा मैं करूंगा बुद्धिज्म वाले चैप्टर में, अगले चैप्टर में। राजगीर से सटा हुआ है, राजगीर से सटा हुआ है पावापुरी, और यह जो मंदिर है यह मंदिर पावापुरी का ही मंदिर है, जैन मंदिर है, ठीक है। और यहीं पर पावापुरी में ही, पावापुरी में ही भगवान महावीर जी की मृत्यु हुई थी, ठीक है। और उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो कुंडल ग्राम में, ठीक है। कुंडल ग्राम जो वैशाली के पास है, तो वहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी। हालांकि जमुई में भी कुछ लोग कहते हैं कि कुंडल ग्राम जमुई में है और वहाँ इनका जन्म हुआ था, ठीक है, कहने की बातें हैं, लेकिन कुंडल ग्राम में जन्म और पावापुरी में मृत्यु, इस फोटो को आप बिल्कुल ही दिमाग में बैठा लीजिए, कभी भी आपको नहीं भूलना है कि इनकी मृत्यु पावापुरी में हुई थी। डन।
महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे, ये भी याद रहेगा। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। आगे क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, बिल्कुल दिमाग में बैठाते जाना है। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन आया, स्यादवाद सिद्धांत क्या है। ठीक है, ये फोटो आप देखिए, अनेकांतवाद और स्यादवाद। उससे पहले इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन होगा। हाँ देखिए, ये है जैन धर्म का सैद्धांतिक पक्ष क्या है। ठीक है, अब बताइए क्या है इसमें, स्यादवाद है या द्वैतवाद है या निर्वाण है? आप अनुमान लगाइए कि क्या है इसमें, जैन धर्म का सैद्धांतिक पक्ष क्या है। क्या कुछ अनुमान लगा? जैन धर्म का सैद्धांतिक पक्ष द्वैतवाद नहीं है, तो रिजेक्शन मेथड से आप इसको रिजेक्ट कर देंगे। निर्वाण भी नहीं है, निर्वाण की प्राप्ति एक चरम लक्ष्य होता है, लेकिन सैद्धांतिक पक्ष नहीं। ठीक है, तो इनमें से कोई नहीं, ये भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर स्यादवाद है। अब स्यादवाद क्या है इसको हम लोग देख लेते हैं। तो जैन धर्म का सैद्धांतिक पक्ष स्यादवाद है, ये आपका आंसर है। लेकिन स्यादवाद है क्या, इसको हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चंस में। ये देखिए, स्यादवाद का सिद्धांत क्या है। ठीक है, इसमें स्यादवाद में क्या है कि जो आत्मवादी हैं और नास्तिक धारा के लोग हैं, दोनों के बीच की चीजें अनेकांतवाद है। स्यादवाद एक तरह से अनेकांतवाद है, वह एक्सट्रीम को नहीं मानता, यह कहीं न कहीं एक मध्यम मार्ग है और मध्यम प्रतिपदा का सिद्धांत बुद्धिज्म में भी है और यहाँ भी जैन धर्म में भी अनेकांतवाद, अनेकांतवाद की चर्चा है। ठीक है, एक्सट्रीम को नहीं मानता है, एक्सट्रीम को नहीं, अनेकांतवाद। वस्तुतः स्यादवाद क्या है, अनेकांतवाद के सिद्धांत पर आधारित है। ठीक है, देखिए ये फोटो दिख रहा है, कितना प्यारा सा फोटो है और ये चीज़ों को वेल डिफाइन कर रहा है, इससे कुछ अंदाज़ा लग रहा होगा। थोड़ी सी कहानी सुन लीजिए तो चीज़ें आपके दिमाग में बिल्कुल ही परमानेंट इम्प्रिंट हो जाएगा। और ये फोटो डालने का, क्वेश्चंस में फोटो डालने का कोई नहीं डालता है भाई, Republica क्यों डाल रही है, Republica दो टीचर के साथ है क्यों, एक डिस्कशन क्लास चाहे क्वेश्चंस हो, क्वेश्चन आंसर हो या फिर चैप्टर हो, तो क्यों इससे क्या होता है कि एक इंटरैक्टिव के फॉर्मेट में होती है, चीज़ें इम्प्रिंट हो जाती है। कई बार हंसने हंसाने वाली मजाक के, के रूप में भी कई बातें कही जाती है। तो पर्पस वही होता है कि आपके दिमाग में वो शब्द, वो बातें, वो चित्र बिल्कुल ही बैठ जाए और ज़िंदगी में कभी भी ना भूले। तो इस फोटो को भी डालने का इस क्वेश्चन में मतलब यही है। ये फोटो क्या है भाई, देखिए एक हाथी है और there are seven persons, seven blind persons specially कह सकते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, बिल्कुल देखिए सात है, हाँ ठीक है। तो जिसको सप्तभंगी नय भी कहते हैं, जो ये जो स्यादवाद का सिद्धांत है, ठीक है, स्यादवाद के सिद्धांत, स्यादवाद, इसको सब अनेकांतवाद, सप्तभंगी, सप्तभंगी है ना, सप्त मतलब सात, सेवन, सेवन, सप्तभंगी का सिद्धांत भी कहते हैं। तो इसमें क्या है कि पहले कहानी को समझिए। कहानी यह है कि एक बार कुछ अंधे, ब्लाइंड पर्सन, दिव्यांग जिसे हम कह सकते हैं वर्तमान संदर्भ में, तो वो लोग उत्सुकता इस बात को जाहिर किए कि हमें हाथी देखना है। डन, हाथी देखना है तो उनको हाथी के पास लाया गया और हाथी के पास ला करके, चूंकि वो अंधे हैं तो इसीलिए अपने अपने हिसाब से उन्होंने हाथी को समझा, छुआ, स्पर्श किया और समझा। ये जो देख रहे हैं ये महोदय, इन्होंने पूंछ, हाथी का, एलिफेंट का पूंछ पकड़ा। तो इन्होंने कहा भाई हाथी तो आ, क्या है, सांप की तरह है। हाथी क्या है, सांप की तरह है। आ, इन्होंने पैर को छुआ, भाई ये भाई साहब जो हैं, ये अंधे भाई साहब, ये, ये, ये पैर को छुआ, कहीं नहीं यार पूंछ की तरह नहीं होता है, सॉरी सांप की तरह नहीं होता है, ये तो क्या होता है, आ, ये खंभे की तरह होता है, मोटे मोटे खंभे की तरह, मतलब हाथी मतलब मोटा खंभा होता है। तो किसी ने सूर कहा, तो किसी ने कान कहा, तो कान वाले ने कहा कि भाई ये तो सूप की तरह होता है, है ना। तो जिसने पेट छुआ तो कहा कि नहीं ये तो बड़ा सा ढोल की तरह होता है। तो सातों लोगों ने अपने, चूंकि वो अंधे थे, सातों लोगों ने हाथी को छुआ, स्पर्श किया और अपने हिसाब से अंदाजा लगाया कि हाथी क्या कैसा होता है। अब एक व्यक्ति कोई देख रहा था इन सब लोगों को, ठीक है, जिन्होंने हाथी के पास इन लोगों को लाया था, तो आप अंदाजा लगाइए कि सातों आदमी क्या गलत है या फिर क्या सही है।
वस्तुतः क्या है, ये सातों न तो गलत है और सातों न सही है। किसी भी एक पहलू का, किसी भी एक चीज का अनेकों पहलू हो सकता है। स्याद अस्ति, स्याद नास्ति, अस्ति नास्ति, सेवन मतलब सात विकल्प, सात विकल्प बनते हैं, बन सकते हैं किसी भी चीज का, ऐसा इनका मानना है। तो Jainism की जो थ्योरी है यही स्यादवाद का सिद्धांत है, जो कि अनेकांतवाद में विश्वास करता है, एक ही चीज का अनेकों पहलू, यानी हम ही सत्य हैं, आप ही सत्य हैं, ऐसा नहीं है। घर परिवार में भी होता है। अगर इस थ्योरी के हिसाब से अगर देखा जाए तो दुनिया की बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। रूस यूक्रेन युद्ध है, आ, इंडिया पाकिस्तान का इशू जो है, अब देखेंगे कि घर में पति पत्नी के बीच में झगड़ा है तो सब लोग अपने अपने दृष्टिकोण से समझता है कि नहीं हाथी तो ऐसा है तो हाथी तो ऐसा है, लेकिन संपूर्णता में देखने की कोशिश कोई नहीं करता है। अगर देखा जाए तो अनेक समस्याओं का समाधान इसमें आपको मिल जाएगा। तो बहुत ही कहने का मतलब कि व्यवहारिक चीज़ें हैं, जो स्यादवाद का जो सिद्धांत है बहुत ही व्यवहारिक है, प्रैक्टिकल है। जैन धर्म का सैद्धांतिक पक्ष क्या है, चर्चा हो चुकी है। आई होप कि आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे। किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ था? तो श्वेतांबर आगम, आगम का संपादन कब हुआ था बताइए? वैशाली वाले में, बल्लभी में, पावा में या पाटलिपुत्रा में? तो दो काउंसिल हुआ है जैन, जैनियों का, दो काउंसिल हुआ है, दो सभा हुई है। पहला हुआ है पाटलिपुत्र में और दूसरा बल्लभी में हुआ है, 512 ईस्वी में बल्लभी में हुआ है, ठीक है। तो जो पहला जो पाटलिपुत्र में हुआ था यानी पटना में हुआ था, तो उसी में श्वेतांबर आगम का संपादन होता है और दो भागों में श्वेतांबर और दिगंबर में बढ़ जाता है। एक जो टीम होती है पाटलिपुत्र से, जब लंबे समय तक यहाँ पर अकाल रहता है, कहा जाता है कि लंबे समय से अकाल से त्रस्त होकर के भद्रबाहु के नेतृत्व में यहाँ से जैनियों की एक ग्रुप चला जाता है कर्नाटका की तरफ, ठीक है, श्रावण बेलगोला की तरफ चला जाता है और फिर लौट के आता है। तो वहाँ जो यहाँ जो रह जाता है, जो पाटलिपुत्र वाले हैं वो श्वेतांबर हैं और उधर वाले जो भद्रबाहु के नेतृत्व में हैं वो क्या है, दिगंबर हैं। दिगंबर यानी दिक मतलब आकाश, दिशा, दिशा को ही, अंबर को ही अपना वस्त्र मानने वाला, ठीक है। तो वो नग्न होते हैं और ये श्वेत वस्त्र को धारण करते हैं, स्थूल बाहु। याद कैसे रखना है भाई? पाटलिपुत्र तो याद रहेगा, ठीक है। चलिए, पहला जैन सभा पाटलिपुत्र में हुआ था, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, और दूसरा बल्लभी में हुआ था 512 ईस्वी में। तो इसमें याद कैसे रहेगा आप कंफ्यूज कैसे हो कर, करते हैं, एग्जाम में क्वेश्चंस आ जाता है और आप यहाँ पर सब कुछ मतलब ए बी सी डी चार ऑप्शंस है तो भाई ए नहीं होगा, बी नहीं होगा, अब सी और डी में आकर के फंस जाते हैं स्थूल बाहु है या भद्रबाहु है। तो आप ऐसे याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे? जो पाटलिपुत्र वाले हैं वो कौन है? स्थूल, स्थूल बाहु, ठीक है, और ये भद्रबाहु, और एक जो ऊपर वाले हैं, ठीक है, जो कर्नाटका चले गए थे, भद्र, भद्र बाहु, डन। तो दो लोग हो गए, स्थूल बाहु और भद्रबाहु। पाटलिपुत्र में जो रह गए वो स्थूल बाहु है। स्थूल का मतलब आप ऐसे आप याद कीजिए, स्थूल मतलब क्या है? जो हिले डुले नहीं, बिल्कुल ही स्थूल हो जाए। तो जो पट, पटना वाले या पाटलिपुत्र वाले थे वो आलसी थे, मतलब याद करने के लिए मैं कह रहा हूँ, आलसी थे भाई, मैं तो हिलूंगा डोलूंगा नहीं, चाहे अकाल रहे या कुछ भी रहे, हम तो यहीं पर जम, जमीन गाड़ करके, है ना, खुट्टा गाड़ करके यहीं पर हम बैठे रहेंगे, चाहे जो हो जाए, भूखे प्यासे, भूखमरी हो, अकाल हो, कुछ भी हो, हम नहीं हिलने वाले हैं। तो अस्थूल, समझ रहे हैं, तो अस्थूल बाहु हो गए पाटलिपुत्र वाले, और कर्नाटका वाले जो टीम है वो भद्रबाहु के नेतृत्व में, ठीक है, दिगंबर और ए श्वेतांबर, श्वेतांबर, डन, याद रहेगा, कभी नहीं भूलेंगे जिंदगी में, स्थूल बाहु और भद्रबाहु, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, मजा आ रहा है। चलिए अब है कि जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? एक क्वेश्चन वही है, ठीक है। तो श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? भद्रबाहु नहीं थे, कालकाचार्य नहीं थे, देवाधि। अच्छा, जो देवाधि क्षमा श्रवण जो थे, जो बल्लभी में जो हुआ था, जो बल्लभी में हुआ था, जो सेकंड काउंसिल हुआ था, उसके देवाधि क्षमा श्रवण थे, याद रखना है, ठीक है। तो जो प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? अभी हम लोगों ने देखा है पाटलिपुत्र वाले, पाटलिपुत्र वाले जो ब्रांच है वो स्थूल भद्र, जो हिलने डुलने के लिए तैयार नहीं हुआ, नहीं हम नहीं हिलेंगे, चाहे अकाल आ जाए, भूखे प्यासे कुछ भी हो, हम नहीं हिलने वाले, हम स्थूल होकर के खुट्टा गाड़ करके लाठी रोप करके यहीं पर रहेंगे, याद रहेगा, ठीक है। चलिए, कभी भी नहीं भूलना है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? बहुत ही अच्छा है, ठीक है भाई। कौन थे आजीवक संप्रदाय के? आनंद भाई साहब थे या नहीं थे? हम्म या राहुल भद्र थे, मखली गोसाल थे या उपाली थे? तो अंदाजा लगाइए कि क्या हो सकता है। जो आजीवक संप्रदाय है, आजीवक संप्रदाय का बुद्धिज्म में भी हम लोग देखते हैं, तो उनका क्या है, मतलब किस संप्रदाय के हैं वो? हुँ? आजीवक संप्रदाय के जो संस्थापक हैं वह बता दे रहा हूँ मक्खली गोशाल हैं। और एक समय ये भगवान महावीर के ही शिष्य थे, लेकिन बाद में मतभेद हो जाता है और गुरु से ही मतभेद होता है, होना भी चाहिए, आपका अपना एक स्वतंत्र विचारधारा भी होता है। तो जब मतभेद इनका हुआ है तब इन्होंने आजीवक संप्रदाय की स्थापना किया है और एक तरह से एक नियतिवादी है। नियतिवादी है मतलब नियति, नियतिवादी के अनुसार सब कुछ पहले से ही निर्धारित है, संचालित है, ठीक है। इनका मत नियतिवाद, नियति, नियति मतलब सब कुछ पहले से निर्धारित, निर्धारित यानी कहीं ना कहीं भाग्य पर विश्वास करने वाला नियतिवाद। तो मक्खली, मक्खली गोशाल ने नियतिवाद की स्थापना की, आजीवक संप्रदाय की स्थापना की, ठीक है, जिसके अनुसार सब कुछ पहले से निर्धारित है, पहले से संचालित है, ठीक है, याद रहेगा। ये एक हजार दो ईस्वी तक लगभग ये संप्रदाय रहता है। बाद में इसका प्रभाव क्या होता है, आजीवक संप्रदाय का प्रभाव समाप्त हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी से रिलेटेड, बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया है? तो देख रहे हैं, देखिए बहुत ही अच्छा फोटो है, ये आजीवक संप्रदाय के लोग हैं, ठीक है। और बगल में यह आपने देखा होगा कि जो, जो बराबर की गुफाएं हैं, ठीक है, बराबर की गुफा आपको मिल जाएगा, आप गया की तरफ आप बढ़ेंगे तो, ठीक है। आ, एक बार आप लोग ज़रूर, जो लोग नहीं गए हैं, गया जाइए, नालंदा जाइए, राजगीर जाइए, पावापुरी जाइए, सब आसपास में है, ठीक है। वहाँ पर बराबर की गुफाओं को देखिए, तो वहाँ पर बराबर की गुफाओं का दर्शन होगा। और यह बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने किया था? तांत्रिक ने नहीं, जैन थारुओं ने, आजीविकों ने। किसने किया था? आजीवक संप्रदाय ने। और इससे जो अशोक के पौत्र दशरथ थे, उन्होंने, ठीक है, आजीवक संप्रदाय को आ, यह बराबर की गुफा को दान के रूप में दिया था, भेंट दिया था, और आजीवक संप्रदाय के लोग वहाँ पर आ, उसका उपयोग करते थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चंस और भी है। महान धार्मिक घटना, बहुत ही अच्छा, देखिए कितना प्यारा है। फोटो डालने का पर्पस यही है कि ये चीज़ें आपके दिमाग में इम्प्रिंट हो जाए। बिल्कुल देखिए कितना प्यारा सा है। पहले क्वेश्चन को ले लेते हैं। महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक, महामस्तक, मस्तक का अभिषेक, देख रहे हैं अभिषेक हो रहा है ऊपर से नीचे तक। ऊपर से जो आदमी लोग दिख रहे हैं, ठीक है, ये ऊपर से चंदन है, पानी है, दूध है, हल्दी है, बहुत सारे मधु है, प्रसाद आदि सारी चीज़ें ऊपर से उड़ेलते हैं, डालते हैं। इसी को महामस्त महामस्तिका अभिषेक कहा जाता है। तो महान धार्मिक घटना महान महामस्तक अभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और इसके लिए और की जाती है, यानी किस उद्देश्य के लिए की जाती है, ठीक है। तो ये बताइए क्या है इसका, नटराज के लिए या महावीर स्वामी के लिए, बुद्ध के लिए, बाहुबली के लिए? नटराज के लिए तो नहीं है, ये तो बिल्कुल ही आप कर लेंगे, नटराज के लिए नहीं है। बुद्ध के लिए भी नहीं है, थोड़ा बहुत बुद्ध पर आपको ये हो सकता है, डाउट हो सकता है। फिर आपको आएगा महावीर, या तो महावीर या फिर बाहुबली, ठीक है। तो क्या है एग्जैक्टली, बाहुबली है, महावीर है, यह यह क्या है, बाहुबली, जो श्रावण बेलगोला, कर्नाटका के श्रावण बेलगोला में गोमतेश्वर बाहुबली है ना, गोमतेश्वर बाहुबली की एक विशाल प्रतिमाएं हैं, ठीक है, अठारह मीटर ऊंची है, काफ़ी विशाल है, देख सकते हैं अठारह मीटर काफ़ी ऊंचा होता है। और हर एक बारह साल के बाद जो ये गोमतेश्वर बाहुबली की जो प्रतिमा है यहाँ पर जैन संप्रदाय के हैं। देखिए फोटो से भी आपको दिख रहा है, ये दिगंबर वाले हैं जिनका जो वस्त्र धारण नहीं करते हैं, दिशा ही जिनका क्या है, वस्त्र है, तो दिगंबर वाले हैं, नग्न अवस्था अवस्था में हैं, ठीक है। इनके चरणों में देखिए लोग, काफ़ी लोग हैं, फोटो कटा हुआ है। आ, तो हर एक बारह वर्ष के बाद यह जो है महामस्तकाभिषेक की जो घटना है वह जैसे कुंभ बारह वर्ष पर लगता है, चार जगहों पर लगता है, तो उसी ढंग से यहाँ भी बारह वर्ष पर मस्तिकाभिषेक होता है। और यह श्रावण बेलगोला में गोमतेश्वर बाहुबली की 18 मीटर ऊंची मूर्ति है, उसी पर यह अभिषेक होता है। डन, याद रहेगा, कभी नहीं भूलेंगे। वहीं जो चर्चा भी की थी, किया था, अस्थूल बाहु के नेतृत्व में एक टीम क्या पाटलिपुत्र से कहाँ निकल जाती है, तो कर्नाटका की तरफ निकल जाती है, जब पाटलिपुत्र में अकाल आ गया था। डन, याद रहेगा, कभी नहीं भूलेंगे। जैन तीर्थंकरों के जीवन वृत्त कहाँ उपलब्ध है, तो देखिए एक बहुत ही अच्छा फोटो यहाँ पर इमेज डाला हुआ है, इससे याद रहेगा। यह है भगवती सूत्र में, जो भगवती सूत्र है उसमें जैन तीर्थ, तीर्थंकरों की जो पहले से लेकर के और 24 तीर्थंकर टोटल हुए हैं। पहला ऋषभदेव हैं जिसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं, आदिनाथ के रूप में भी उनको जाना जाता है। और तेईस में पार्श्वनाथ है जो महत्वपूर्ण है, तेईस में पार्श्वनाथ है और उनका क्या है सिंबल, पार्श्वनाथ का स्नेक है, सांप है, जबकि ऋषभदेव का क्या है, बुल है, सांड है, ठीक है। ऋषभ, ऋषभ का मतलब भी कुछ मोटा मोटी आई थिंक वही होता होगा, ऑक्स, ठीक है, ऋषभ, तो ऐसे भी याद रखेंगे। और फिर 24 में तो महावीर स्वामी हैं ही। तो इन तीर्थंकरों की जो जीवन वृत्त है वो किसमें है, वह है इसमें भगवती सूत्र में। डन, याद रहेगा, भगवती सूत्र में। देखिए ये है, तो इस ढंग से चीजें हैं आप लोगों के लिए। अच्छा, जो आरंभिक साहित्य है, ठीक है, इनका जैनियों का, जो जैनियों का साहित्य है याद रखना है, प्राकृतिक में आरंभिक, आरंभिक स्तर पर उनका अर्धमगधी में रहा है। जो बुद्धिज्म है, बुद्धिज्म लिटरेचर है वह पाली में रहा है, याद रखना है, और जैनियों का प्राकृत में रहा है, ठीक है। तो प्राकृत लिटरेचर, प्राकृत में क्या रहा है, इनका रहा है प्राकृतिक विद्या, प्राकृतिक जैन विद्या, जैन विद्या पाठशाला, ठीक है। देखिए याद रहेगा, प्राकृतिक में जैनियों का लिटरेचर है, जबकि पाली में क्या है, बुद्धिज्म का है, बुद्धिज्म लिटरेचर है। अच्छा, ये चलिए, ये भी इम्पोर्टेंट है। अड़सठवीं बीपीएससी के लिए जो लोग तैयारी कर रहे हैं, फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है 30 जून से, और इसमें आप लोग।